Hello friends, welcome back to tulips for you. दोस्तों, आज हम लगाने जा रहे हैं आलू, और वो भी बिल्कुल ऑर्गेनिक, प्योर और टेस्टी। इसके लिए मैंने बना ली है ये मिट्टी। मिट्टी में मैंने ली है 50 percent garden soil, 30 percent cow dung compost और 20 परसेंट इसमें सैंड मिलाई है। इन तीनों का बहुत अच्छा सा सॉफ्ट सा मैंने मिक्सचर तैयार कर लिया है और इनको लगा रही हूँ मैं grow bag में। इसका वीडियो मैंने आपसे पहले भी शेयर किया है कि किस तरीके से आप घर पे पड़ी हुई थैलियों, पॉलीबैग्स जो भी होते हैं, उनसे grow bag कैसे तैयार कर सकते हैं। इसमें नीचे मैंने ड्रेन होल बनाए हैं तीन या चार और इसमें अच्छे से मिट्टी भर दी है। अपने पास अक्सर पॉलीबैग्स आते रहते हैं जो कि काफ़ी थिक और मजबूत होते हैं। शुगर, राइस, आटे फाइव के जी, टेन के जी के अपने घर में लगभग यूँ ही वेस्टेज ये पड़े रहते हैं, तो इन सब में आप आलू ग्रो कर सकते हैं। इसमें मैंने भर दी है अच्छे से मिट्टी और अब मैं मिट्टी में थोड़ा सा मॉइस्चर बनाने के लिए पानी डाल रही हूँ ताकि नीचे तक ये जो मिट्टी है अपनी गीली हो जाए और हम आलू इसमें आराम से बो सकें। जो एक्स्ट्रा वाटर है वो नीचे से इनमें ड्रेनेज होल में से निकल जाएगा। और अब मैंने लिए कुछ आलू। ध्यान रहे दोस्तों, आप जो आलू का सिलेक्ट कर रहे हो वो आपको देखने कि इनमें बहुत सारी बर्ड्स हो, वो आलू आप सेलेक्ट करें, यानी कि आपको पुराने आलू लेने हैं। देखिए ये मैंने तीन या चार आलू लिए हैं। छोटी से छोटी ये बड है वो भी आराम से ग्रो हो जाएगी और प्लांट बन जाएगी। जितनी ज़्यादा बड वाले आप आलू लेंगे उतने ही आपको प्लांट्स मिलेंगे और एक आलू से आप पाँच से छः तक प्लांट तैयार कर सकते हो, यानी कि जितनी ज़्यादा आँखें इनकी उतने ही ज़्यादा आप तैयार कर सकते हो। और इस तरीके से आप कट लगाए कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको ये बर्ड्स मिल सकें। जैसे ये देखिए मैं इसके तीन या चार पीसेस बनाने जा रही हूँ। ये देखिए जितने ज़्यादा ये सब जो बड वाले हैं इनको मैं ऊपर की साइड में रखूँगी और नीचे वाला नीचे की साइड में इसमें दबा दूँगी मिट्टी में। ये देखिए मैंने इसमें बिल्कुल इसको मॉइस्ट कर लिया है और ये मैंने दोनों पॉलीबैग मेरे तैयार हो चुके हैं। आपके पास जितने भी हो पॉलीबैग आप उन सबको तैयार कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखिए कि आपको थोड़ा ब्रॉड सरफेस मिल सके, यानी मैक्सिमम एरिया आप कवर कर सकें। तो जितने चौड़े और गहरे पॉलीबैग होंगे उतने ही अच्छे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। मेरे पास अभी ये दो है, मैं इन दोनों में ही ग्रो करूँगी। इस तरीके से छोटे-छोटे से खड्डे बनाकर आप चार या पांच प्लांट इस तरीके के प्लांट पॉलीबैग में ग्रो कर सकते हैं। ये मैंने इसमें पांच लगा दिए हैं। जितने आपके पास आलू हो, जितने ज़्यादा पॉलीबैग हो, उतनी ही ज़्यादा क्वांटिटी आपको मिल जाएगी। और इसी तरीके से मैं इसमें भी लगा दूंगी। ध्यान रहे बड वाला जो है, ये आंखें जो बनी हुई है आलू की, ये एरिया आपको ऊपर की साइड में रखना है, ये इस तरीके से, ताकि बर्ड्स को ग्रो होने में कोई दिक्कत नहीं हो और जल्दी से आपके आलू जो है अच्छे से ग्रो हो जाएं और हेल्दी से आपके प्लांट तैयार हो जाएं। आपको मैं पूरा अपडेट के साथ दिखाने वाली हूँ कि किस तरीके से अपने आलू ग्रो करेंगे और बहुत अच्छे हेल्दी से अपने को प्लांट मिल जाएंगे। आपको ये सारा काम करना है सितंबर से लेके दिसंबर के बीच में दोस्तों।
आलू ग्रो करने का सही समय यही है, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर या दिसंबर में से आप कभी भी ग्रो कर सकते हैं। ये काम कर रही हूँ मैं दिवाली के आसपास, यानी कि नवंबर में मैंने ये लगाए हैं और दिसंबर में भी मैं आपको इसका अपडेट दिखाऊँगी और जनवरी फरवरी में भी मैं आपको इसका अपडेट दिखाने वाली हूँ। अब मैं इसके ऊपर एक लेयर मिट्टी के बना देती हूँ ताकि इनमें फोटोसिंथेसिस ना हो अभी और अच्छे से अपने प्लांट ग्रो हो पाएँ। हल्की सी आपको पतली सी मिट्टी की लेयर बनानी है ताकि जल्दी से इसमें रूट ग्रो हो जाए और अपने हेल्दी से प्लांट इसमें से निकलने लग जाएं। और अब थोड़ा सा मैं इसको अच्छे से, मैंने पहले से इसमें पानी डाल दिया है, ये देखिए नीचे ड्रेनेज होल से इनमें से ड्रेन हो गया एक्स्ट्रा वाटर जो है। और अब ऊपर से हल्की सी मिट्टी मैं इसमें मॉइस्ट कर दूंगी ताकि मॉइस्चर बना रहे और इसको रखूँगी मैं फुल सनलाइट में। मेरे दोनों grow bag तैयार हैं और अब मैं दिखाऊंगी आपको सात दिन बाद का रिजल्ट कि इसमें से नए नए अंकुरण फूटे हैं। ये देखिए ज़मीन फूट करके इसमें से नए नए प्लांट्स निकल रहे हैं। कुछ प्लांट्स मेरे निकल गए और कुछ निकलने की तैयारी में हैं। और अब दिखाऊंगी मैं आपको पूरे 25 डेज़ का रिजल्ट। ये देखिए आफ्टर 25 डेज़ बहुत अच्छी से हेल्दी से अपने प्लांट तैयार है। इसमें आपने ध्यान दिया होगा दोस्तों कि मैंने पॉलीबैग को फोल्ड कर रखा है, वो इसकी सेफ्टी के लिए। दूसरा आ, मैं थोड़ा थोड़ा इसका फोल्ड जो है अब खोलती रहूँगी क्योंकि हर 15 डेज से मैं इसमें मिट्टी की एक एक लेयर डालती जाऊँगी ताकि आलू जो है ऊपर की तरफ अगर कोई ग्रो हो जाए तो उनमें फोटोसिंथेसिस नहीं हो, क्योंकि फोटोसिंथेसिस से अपने आलू जो हैं ग्रीन हो जाएंगे, खाने के काम में नहीं आएंगे, इसलिए ऊपर मिट्टी की लेयर डालते रहेंगे। और इसमें कोई आपको सिंथेटिक फर्टिलाइज़र भी नहीं डालना है, जिससे आप ऑर्गेनिक प्योर और अच्छे से आलू आप प्राप्त कर सको। और इसको मॉइस्ट आपको रखना है और हर ट्वेंटी डेज से आपको इसके ऊपर मिट्टी की लेयर बनानी है ताकि आपके आलू बहुत अच्छे से ग्रो हो। और अब आपको मैं जल्दी ही इसका रिजल्ट दिखाऊंगी जनवरी और फरवरी में, क्योंकि दो से तीन महीने बाद में ये पत्ते पीले पड़ जाएंगे और ये प्लांट्स डेड हो जाएंगे और तब हम आलू निकाल पाएंगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें।